Hello students, today I will explain you Playfair's Axiom. तो Playfair Axiom, पहले तो Playfair Axiom इसे क्यों कहा जाता है? ये स्कॉटिश मैथमेटिशियन हैं John Playfair, Scottish mathematician John Playfair. तो ये स्कॉटिश मैथमेटिशियन है मिस्टर जॉन प्लेफेयर, जिन्होंने 1729 में इसको फिफ्थ Postulate के ऊपर बनाया था। तो Playfair Axiom जो है उसके ऊपर बना है, फिफ्थ Postulate के ऊपर। फिफ्थ Postulate का मॉडिफाइड रूप भी आप कह सकते हैं, इसको मॉडिफिकेशन किया गया जब फिफ्थ Postulate को, फिफ्थ Postulate को मॉडिफाई किया गया है। तो मॉडिफाई करने के बाद प्लेफेयर, जॉन प्लेफेयर जो कि स्कॉटिश मैथमेटिशियन है, उन्होंने 1729 में Playfair Axiom बनाया है, बनाया था। तो हम डिस्कस करते हैं अब Playfair Axiom होता क्या है। तो Playfair Axiom, for every line L, कोई भी लाइन हम लेते हैं, for every line L means L कोई लाइन हो सकती है यहाँ पर, and for every point P, यहाँ पर एक पॉइंट पी है, not lying on L, ध्यान रखना है कि ये पॉइंट पी जो है इस लाइन एल के ऊपर ना आए, कहीं भी इसको आगे पीछे बढ़ाने पर भी, राइट लेफ्ट बढ़ाने पर भी ये पॉइंट इसके ऊपर ना आए। तो एक लाइन एल है, एक पॉइंट पी है जो कि एल के ऊपर नहीं होना चाहिए। There exists a unique line M, यहाँ पर एक ही लाइन एक एम होगी passing through P and parallel to L, जो कि पी में से पास होगी और एल के पैरेलल होगी। तो there exists a unique line M, यहाँ पर एक यूनिक लाइन एम होगी जो कि पी में से पास होती होगी और एल के पैरेलल हो जाएगी। बाकी जितनी भी पी से पास होने वाली लाइंस हैं ये एल के पैरेलल नहीं होंगी। तो पॉइंट पी में से तो इनफाइनाइट लाइंस पास कर सकती हैं, लेकिन इन इनफाइनाइट लाइंस में से केवल एक ही लाइन यूनिक लाइन एम होगी जो कि एल के पैरेलल बनेगी। The result can be also can also be stated in the form two distinct intersecting lines can't be parallel to the same line. इससे अब एक और रिजल्ट हमारे सामने आता है कि टू डिस्टिंक्ट इंटरसेक्टिंग लाइंस, अगर सपोज यहाँ पर दो लाइंस इंटरसेक्ट करती हों, सपोज ये एम है और ये एन है, अगर एम के पैरेलल में एक लाइन यहाँ पर जाती है जिसको हम एल कहते हैं। तो एम और एल आपस में पैरेलल हैं। टू डिस्टिंक्ट इंटरसेक्टिंग लाइंस, ये डिस्टिंक्ट इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं जो कि पॉइंट पी पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं। ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बनता है। तो जो दो डिस्टिंक्ट लाइंस हैं, intersecting lines can't be parallel to, ये दोनों ही एक ही लाइन के पैरेलल, एल के पैरेलल नहीं हो सकती हैं। एम जो है वो अगर एल के पैरेलल है तो एन एल के पैरेलल नहीं होगा, क्योंकि एन जो है वो एम को इंटरसेक्ट करता है तो आगे चलकर ये एल को भी इंटरसेक्ट कर देगा। तो इस तरह से ये दूसरा रिजल्ट इसमें से निकल कर आया है कि दो डिस्टिंक्ट लाइंस जो हैं, इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं, वो एक ही लाइन के पैरेलल नहीं हो सकती हैं।